हेलो एवरीवन, अभी तक हमने बहुत सारा कुछ पढ़ा, जिसमें सबसे पहले तो हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था। क्लासिफिकेशन में दो चीज़ें पढ़ी थी एनिमल्स की, एक वर्टिब्रेट्स में और इनवर्टिब्रेट्स में हमने डिवाइड कर दिया था। फिर वर्टिब्रेट्स में पांच कैटेगरीज थी। फिर उसके बाद उन पांच पांचों कैटेगरीज के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा था। फिर उसके बाद हमने थोड़ा सा इनवर्टिब्रेट्स के बारे में पढ़ा था। इनवर्टिब्रेट्स के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी हमने पढ़ा था। और उसके बाद जो है हम एडॉप्टेशन के बारे में बात कर रहे थे। एडॉप्टेशन में कुछ हमने इंटरेस्टिंग चीज़ें पढ़ी थी कि ऐसे एनिमल्स जो होते हैं, एक हमने हैबिटेट के बारे में पढ़ा था, जो नेचुरल नेचुरल होम होता है किसी एनिमल का, उसी को बोलते हैं उसका हैबिटेट, ठीक है। उसके बाद हमने एडाप्टेशन के बारे में थोड़ी सी बात करी थी कि जो जो कोई भी जानवर या इंसान अगर इन्वायरमेंट में जो चेंजेस हो रहे हैं उसके हिसाब से अपने आप को ढाल नहीं पाया, उसके हिसाब से अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाया, तो वो एक टाइम के बाद से ख़त्म हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ क्लियर हो गया था। अब थोड़ा सा एडाप्टेशन बाय फूड हैबिट, इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। तो एडाप्टेशन बाय फूड हैबिट में क्या कह रहा है कि depending upon the food they eat, animals can be divided into the following groups. अब देखो, फूड हैबिट जहाँ पे आती है तो फूड हैबिट्स पे जो है कई सारे एनिमल्स होते हैं जो अलग अलग तरीके की चीज़ें खाते हैं, ठीक है। जिसमें मेन हमने पहले हमने पढ़ा हुआ है कि मेनली तीन तरीके के एनिमल्स को डिवाइड किया जाता है फूड हैबिट के बेसिस पे। एक होता है हर्बीवोर्स, दूसरा होता है carnivores and third one is omnivores. लेकिन इसमें दो और कैटेगरीज हैं, तो हम सारी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे ब्रीफली। पहला दिया हुआ है herbivores, second one is carnivores, third one is scavengers, fourth one is omnivores and fifth one is parasites. अच्छा, याद रहे कि ये जो कैटेगराइज किया हमने फूड हैबिट के नाम पे, तो मेनली तीन ही होते हैं, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स एंड ओमनीवोर्स। लेकिन हम थोड़ा सा और अगर डिटेल के बारे में बात करें, तो थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं, तो हम दो और कैटेगरी ऐसे ले सकते हैं, एक दो और कैटेगरी बाद में भी हम ले सकते हैं। लेकिन अभी हमने सिर्फ और सिर्फ दो ही एक्स्ट्रा कैटेगरी के बारे में पढ़ना है हमने, तो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले हर्बीवोर्स के बारे में क्या बोल रहा है? हर्बीवोर्स के बारे में बोल रहा है animals that eat only plants are called herbivores. हमने पहले पढ़ा भी हुआ है कि ऐसे एनिमल्स जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, वो सिर्फ घास खा रहे हैं, पत्तियां खा रहे हैं, झाड़ियाँ खा रहे हैं, ठीक है, टहनियाँ खा रहे हैं, तो जो भी अगर सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स प्लांट्स या प्लांट प्रोडक्ट्स अगर खा रहे हैं तो ये जो है हर्बीवोर्स कहलाते हैं।
ऐसे एनिमल्स जो इन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं अपने फूड के लिए, उनको हर्बीवोर्स बोलते हैं। Deer, zebra, camel, elephant, cow, buffalo etcetera are all herbivores. तो इसमें मुझे लगता है इनको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, सारे एनिमल्स को आप जानते हो, ठीक है। दे ईट ग्रास और ग्रेज। ग्रेज मतलब क्या होता है? ग्रेज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टर्म है। ये टर्म आपको याद रख सक, आपको याद रखना होगा। मैंने बार बार बोला हुआ है, अभी फिर से बोल रहा हूँ कि अपने कॉपी में आपको नोट्स के साथ में वर्ड वर्ड्स ढूंढने हैं चैप्टर में से या जो भी पढ़ा रहा हूँ उसमें से, और उसका वर्ड मीनिंग और साथ में प्रोनाउंसिएशन दोनों ही लिखना है, ठीक है। तो ग्रेज मतलब ऐसे जानवर जो चरते हैं, जैसे गाय हो गए, बकरियाँ हो गई, भैंस हो गए, तो ये चरने वाले जानवर हैं जो घास चरते हैं, उनको बोलते हैं ग्रेजिंग एनिमल्स, ठीक है। They also eat leaves, bushes and beak of trees. ये क्या करते हैं, ये पत्ते भी खा रहे हैं, बुशेस झाड़ियाँ भी खा रहे हैं, एंड बीक, बीक मतलब खाल, जो जो ट्रीज़ हैं उनकी खाल भी खा रहे हैं, ठीक है। They need sharp front teeth to bite leaves, stem और ग्रास। इनकी खास बात क्या होती है कि इनके जो दांत होते हैं, सामने के दांत होते हैं, वो इतने शार्प होते हैं कि आराम से ये जो भी पत्तियाँ हुई या टहनियाँ हुई, इनको अगर ये काटना चाहें तो आराम से ये काट लेते हैं। इनके दांत इतने शार्प होते हैं, ठीक है। They have strong flat molars at the back of their jaw to chew the food well. अब देखो मोलर्स, मोलर्स के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। मोलर्स एक टाइप के दांत होते हैं, हम हमने शायद पढ़ा भी होगा या आगे पढ़ेंगे कि दांत जो है खास करके चार तरीके के होते हैं। उन चारों तरीकों में जो सबसे पीछे के दांत हो हमारे, हमारे जो दांत होते हैं सबसे पीछे वाले, वो सबसे ज़्यादा चौड़े होते हैं, ठीक है। उन दांतों की खास बात क्या होती है, जब भी हम कुछ भी खा रहे होते हैं तो पीछे वाले दांत का यूज़ हम कब करते हैं, जब हमें उस फूड आइटम को चबाना होता है, पीसना होता है। जब हम अच्छे से पीसना पीसना होता है हमें, तो हम मोलर्स का यूज़ करते हैं। और उनकी एक और ख़ास बात होती है, वो बहुत ज़्यादा चौड़े होते हैं। वो वाले दांत बाकी सारे दांतों के कंपैरिजन में ज़्यादा चौड़े होते हैं। तो मोलर्स की यही खास बातें होती हैं, ठीक है। तो और मोलर्स सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीथ भी होते हैं, ठीक है, बहुत मोटा सा होता है। तो ये क्या करते हैं कि ये हेल्प करते हैं इस तरह के जानवरों को, खास करके हर्बीवोर्स को, आराम से फूड को अच्छे से चबाने में मदद करते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं।
Squirrels, rabbits and rats have very sharp front teeth to gnaw. Gnaw मतलब क्या होता है? नौ भी एक नया वर्ड है आपके लिए। नौ मतलब होता है कुतरना, इसको ग्नौ भी नहीं पढ़ते हैं, जी साइलेंट है, ठीक है, इसको नौ पढ़ते हैं। नौ मतलब होता है कुतरना। तो जैसे स्क्वेरल्स हुए, रैबिट्स हुए एंड रैट्स हुए, ये अपने खाने को क्या करते हैं, कुतरते हैं। इनके जो दांत होते हैं सामने के, ये अलग से थोड़ा सा बाकी सारे दांतों के कंपेरिजन में ज़्यादा लंबे होते हैं, ठीक है। उनका, उसका फ़ायदा क्या होता है, ये आराम से उसकी वजह से नट्स को जो है, नट्स में क्या आता है, मूंगफली हो गया, अखरोट हो गया, इन सारे नट्स को आराम से तोड़ने में, काटने में मदद करते हैं ये सारे जो दांत होते हैं सामने वाले। बेरीज़ एंड वुड, इससे जो है ये सामने वाले दांतों से ये नट्स को भी कुतर सकते हैं, बेरीज़ को भी कुतर सकते हैं एंड वुड को भी। बेरीज़ में कौन कौन से बेरीज़ आते हैं, स्ट्रॉबेरीज़ हो गए, ठीक है, और, और कौन से बेरीज़ हो गए, ब्लैक बेरीज़ हो गए। तो ये सारे बेरीज़ हैं। इसके अलावा भी कई सारे बेरीज़ होते हैं जिसके बारे में आप खुद डिस्कस कर सकते हो, आप खुद से नॉलेज आप इंटरनेट से ले सकते हो, ठीक है। अगर आप सर्च करोगे बेरीज़ की कैटेगरीज कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से टाइप के बेरीज़ होते हैं, तो आपके सामने सारा का सारा पूरा डिटेल में लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। ये वुड्स को, वुड को भी कुतरते हैं, वुड मतलब लकड़ी, ठीक है। अगला पॉइंट कह रहा है कि colourful parrots have sharp curved beaks to crack seeds and nuts. Crack करना, क्रैक मतलब दरार लाना। जैसे अगर मान लो मैं किसी भी अखरोट वगैरह है, तो अखरोट पे अगर मैं बहुत तेज़ी से उसको जो है दरवाज़ा, दरवाज़ा जहाँ पे बंद होता है, जहाँ पे दरवाज़ा का कब्जा होता है, वहाँ पे मैंने अखरोट को लगाया और उसके बाद जो दरवाजे को मैं बंद करने की कोशिश अगर करूँ तो क्रैक की आवाज़ आती है। तो क्रैक मतलब होता है फटना। तो क्रैक सीड्स में कैसे किसकी वजह से आता है, इनके जो चोंच के जो सामने वाला पार्ट होता है, देखो कितना नुकीला सा है, तो इसी से ये वो उस पर कंटिन्यूसली उस पर मारते हैं। तो मारते मारते एक टाइम के बाद जो है उसमें क्रैक आने लगता है, सीड्स हुए या फिर नट्स हुए। और नट्स के भी कई सारे तरह के नट्स होते हैं जिसके बारे में हमने थोड़ा बहुत डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। और वैसे वॉलनट जो है सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है, वॉलनट मतलब अखरोट, ठीक है। स्क्विरल्स टीथ भी आप देख सकते हो, सामने के जो दांत हैं ये थोड़े से रिलेटिवली ज़्यादा बड़े हैं, बाकी सारे दांत तो हमें दिख भी नहीं रहे, ठीक है। तो ये तो थी स्टोरी हर्बीवोर्स की। ये एडाप्टेशन कैसे करते हैं, इनके दांत ऐसे, किसी के दांत ज़्यादा बड़े हो गए हैं, किसी के मोलर्स ज़्यादा चौड़े हैं, ठीक है। तो सभी की अपनी खास खास बातें होती हैं। आगे बढ़ते हैं कार्निवोर्स के बारे में। और कार्निवोर्स के बारे में कह रहा है कि animals that eat the flesh of other animals are called carnivores. ऐसे एनिमल्स जो दूसरे एनिमल्स का फ्लेश खाते हो उनको जो है कार्निवोर्स बोलता है। तो ये तो, ये तो ठीक है, ऑब्वियस है, है ना, इसके बारे में हमने पढ़ा भी हुआ है।
आगे कह रहा है लायन, टाइगर, लेपर्ड, इसको लियोपार्ड नहीं बोलते, लेपर्ड बोलते हैं, ठीक है। Panther, wolf and jackal all are carnivores. तो कुछ फ़ोटो भी दिए हुए हैं पैंथर का, पूरा ब्लैक कलर का होता है, बहुत ही ज़्यादा डरावना दिखता है ये, मतलब एक तरीके से देखा जाए तो एक तरह से टाइगर जैसा ही दिख रहा है, लेकिन इसका कलर पूरा डिफरेंट है। वुल्फ आप देख सकते हो एंड जैकल देख सकते हो, ठीक है। ये सारे के सारे ज़्यादातर नॉनवेज ही खाते हैं, ज़्यादातर क्या ये सारे नॉनवेज के ही ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, मीट के ऊपर ही डिपेंडेंट होते हैं। They have sharp long canines to catch prey and to tear the flesh and bones. अब देखो कैनाइंस, कैनाइंस क्या होते हैं? कैनाइंस जो हमारे दांत होते हैं, जो सामने के नुकीले दांत जो होते हैं, सामने के जस्ट बगल वाले जो नुकीले नुकीले दांत होते हैं, उनको जो है कैनाइंस बोलते हैं। कैनाइंस से हम जो है अगर हमें जो है नमकीन का पैकेट फाड़ना हो तो हम जो कैनाइंस का यूज़ करते हैं, कैनाइंस का यूज़ करके उसमें उसमें शार्प होल करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो उसको आसानी से हम फाड़ सकते हैं। तो कैनाइंस जो है फाड़ने का काम करते हैं, टीयरिंग द फ्लैश, ठीक है। कैनाइंस का काम है टीयरिंग द फ्लैश, क्योंकि ये बड़े नुकीले होते हैं, आराम से किसी के किसी भी जानवर के जो इनका प्रे होता है, प्रे मतलब जो इनका शिकार होता है, जो शिकार करते हैं उनको प्रेडेटर्स बोलते हैं, और जिनका शिकार होता है उनको जो है प्रे बोलते हैं। तो ये अपने प्रे के खास करके जो ये जो लायन वगैरह हुए, ये अपने प्रे के डायरेक्टली गर्दन पे छलांग लगाते हैं और गर्दन पे इनके जो कैनाइंस होते हैं उसको जो है धंसा देते हैं, और वो ऐसे पॉइंट पे धंसाते हैं कि उसके बाद जो है तुरंत के तुरंत पैरालाइज एक तरीके से हो जाते हैं। जो इनका प्रे होता है वो एक तरीके से तुरंत पैरालाइज हो जाता है और वहीं गिर जाता है, वहीं गिर जाता है। फिर आराम से जो है अपने शिकार को आराम से उसको मारते हैं, फिर उसको खाते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। और हाँ, इनके जो है ये बोन्स भी खा लेते हैं, इनके जो है दांत इतने स्ट्रांग होते हैं कि ये बोन्स को भी चबा चबा के खा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्केवेंजर्स। अच्छा, अगर स्केवेंजर्स, अच्छा स्केवेंजर्स को पहले हम पढ़ लेते हैं, फिर एक चीज़ मैं आपको इंटरेस्टिंग पॉइंट बताता हूँ। स्केवेंजर्स के बारे में बोल रहा है कि some animals like hyenas, hyenas आप देख सकते हो ये सामने दिया हुआ है, एंड वल्चर्स, वल्चर्स भी यहाँ पे देख सकते हो, eat the decaying flesh of dead animals. ये किस तरह के जानवरों को खाना पसंद करते हैं, जो जिनका थोड़ा बहुत मांस मांस जो है बच बचा खुच बचा खुचा है और वो सड़ने लग रहा है, तो जो सड़ने सड़ रहा है जो मांस, उसको जो है ये हाइनाज या फिर वल्चर्स खाना पसंद करते हैं। They are called scavengers, इनको स्केवेंजर्स बोलते हैं।
This helps to keep the forest area clean. अगर ये नहीं होते तो जो भी फ्लैश वगैरह है वो अगर डिके हो रहा होगा तो स्मेल बहुत ज़्यादा आएगी, तो पूरा का पूरा एनवायरनमेंट बड़ा बेकार सा हो जाएगा। तो ये जो है फॉरेस्ट एरिया को क्लीन करने में मदद करते हैं। फॉरेस्ट एरिया ही क्या, जहाँ कहीं भी एनिमल्स सड़ रहे होंगे वहाँ पे ये आके इकट्ठा हो जाते हैं और उनकी सफाई कर देते हैं। तो ये एक तरीके से हमारे लिए अच्छे हैं। लेकिन अगर स्कैवेंजर्स की बात करी जाए तो ये भी एक तरीके से मीट ईटिंग एनिमल्स हैं, ठीक है, फ्लेश ईटिंग एनिमल्स हैं, तो इनको भी एक तरीके से हम कैटेगराइज कर सकते हैं कार्निवोर्स में, ठीक है। आज यहीं रहने दे-, देते हैं, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.